अ स्लाम अलेकूम अजय साथाइज चिकन लॉलीपउप्स चिकन लॉलीपस हुआ नीवाख चिकन लॉक्स माठाया ती आज हम बना रहे चिकन लॉखि बनते हैं लेकिन बनारी हुं चिकन लॉलीपॉप्स senin के साथ अध्किलो की मौहा है ही एकड़ी गजर बिल्कुल सनड़ी जिका चौप थेला एकड़ी बसर चौप थेला उनका स्वा थोड़ा धाना है एक थूम है जैंजी ट्रे-चार गड़ियू बिल्कुल सन्यू कटे चौप कई हैं एकड़ी नडी प्याली ये समझे तक्रीबन मुन् आइक ही टीस्पूनलो ना अधर टीस्पून गड़ा मिर्च ये जो चीजे मेरे पास है आधा किलो चिकन का कीमा है एक छोटी प्यास कटी हुई एक चोटी गाजर कटी हुई बल्कुल बारीक तोड़ा सा अहा हर धनिया है तीन-चार जवे लसन के जो बारीक काट के चौप कर दी है एक टीस्पून नमक है अधा अधा टीस्पून काली मिरच और लाल मिरच दो अंडे हैं जिसमें से एक में पहले डालूंगी अगर जरूत पड़ेगी तो दूसरा डालूंगी इसलिए एक मेने तोड़ के रखा है और यह ब्रेट क्रम्स हैं तकरिबन पॉना कप और टूट्पिक्स जो की लौली पॉप्स बनाने के लिए एक टूट्पिक्स अधाय जेक रखाएंगे स्टिक्स ठाइन दासीट सब् toad पैरियोग पेरिए सब शेयिन मिलाई रखे शाइन अ मिलाई नके मसाले के मिलाई से साली चीजे हम इसमें शामिल करेंगे और स्कोची त फुर्फ के नहीं बटाइब पॉसिबल नौ नहीं अग्यूंद असाइन आपके शाइन भी महां नहीं घाने हैं जोटाइब आपके अन चाहिए अन्दे में भी बेदे जी अगर जरुवत पाई उभी महां नमें शामिल करना हैं इस वह था दो पूझा पापके देखा रहा है बैंदा डाला दूसरे की जबरत मुझे नहीं पड़ी हाने असा घड़ाइ अधकला चला फ्रिज में रखना सी इसको ढ़क कर आदे गंटे के लिए हमें फ्रिज में रखना है और आधे गंटे के बाद निकाल के फिर हम इसका आगी जो भी काम है वो करेंगे अधुल बाल्स बनाएंगे यह तेल है थोड़ा थोड़ा थेल हाथ पे लगाएंगे चोटटे बाल बनाएंगे ठीक है अधुला का पो ही कीमो मुं कड्ड़िवा फ्रेज माँ धेल यह कुछ थोड़ा तेल हाता की हरनदा शी अने जान दार बॉल्स ठाई लकाएं अगना वं इतने त्रफित कोफटों की तरह बॉल बनाने यह बहुत ज्यादा चोटिवी नहीं और बड़ी नहीं होने चाहिए तेल में गरम करने के लिए इसको डीप फ्राइभ करेंगे नियुक्त तेल रखिवा है एक भर छोनिया त्वा तेल तेल त्माम तेस गरम नहीं तो उनके गर तेल कोलिटी खराब थे लून मिर्च माझे तरो भी विद्वा वो ताहां पाजी मर्जी मताबक रखो नहीं मुझी पिंडी रेडिया में मुही पेपर बिचाए चालिए अब मैंने हमेशा समझाए कि कभी भी अखबार नहीं बिचाया करें अखबार का इंक जो होता है वो ज अन्या हलको गरम आया थोड़ो वदी का गरम थे अन्गुट जे तेल थोड़ा सा और गरम हो मैंने इसकी आग थोड़ी सी बढ़ा दिये जैसे थोड़ा गरम होगा मैं इसकी आँच कम कर दूँगी इनको हम दर्मियानी आँच पे तलेंगे क्योंकि अगर तेज आँच पक जाएं तो ही बाहरा संगर गर अंधरा भी पची वजाएं तो विचोली बाहते हैं आइसे आइसे पचन प्या ठीक है अगर हम बहुत ज्यादा बड़े बाल बनाएंगे तो कचे रहे जाएंगे और बहुत ज्यादा छोटे भी नहीं होने चाहिए दर्मियानी साइज के अगरे भी पक्रे में इनको बार बार पलटे रहोंगी यहाँ तक कि यह गोल्डन ब्राउन हो जाएं अ